उदाहरण 6 प्रश्न दिये गए चित्र 28 में X, Y, Z और A, B, C के मान ग्याद कीजिए हल चित्र से इस पस्थ है Y बराबर 110 अंश क्योंकि 110 अंश के कूण के साथ Y संगत कूण है इसी तरह से चित्र से आप देख सकते हैं कि X और Y रैखी की बनाते हैं इसलिए X धन Y बराबर 180 अंश रैखिक यूग्म चूंकि Y का मान हमें 110 अंश प्राप्त हुआ है इसलिए X धन 110 अंश बराबर 180 अंश या X बराबर 180 अंश रीण 110 अंश या X बराबर 70 अंश पुना चित्र में आप देखेंगे कि कौण Z जो है वो कौण X के साथ संगत कौण बनाता है यानि कौण Z और कौण X संगत कौण है इसलिए Z और X का मान बराबर होगा और इसलिए Z बराबर भी 70 अंश पुना चित्र देखें चित्र में आप देख सकते हैं कि कौण C 65 अंश के कौण के साथ एक अंतर कौण बनाता है अतह हम लिख सकते हैं कौण C बराबर 65 अंश क्योंकि ये 65 अंश के साथ एक अंतर कौण बनाता है पुना चित्र देखिए चित्र में आप देख सकते हैं कि कौण A और कौण C रैखिक युगम कौण है इसलिए A धनसी बराबर हम लिख सकते हैं 180 अंश क्योंकि ये रैखिक युगम कौण है रैखिक युगम C का मान हमें 65 अंश मिल चुका है इसलिए हम लिख सकते हैं A धन 65 अंश बराबर 180 अंश या A बराबर 180 अंश रिन 65 अंश या हम लिख सकते हैं A बराबर 115 अंश पुना चित्र देखिए चित्र में आप देख सकते हैं कि कौण B और कौण C शीरसा भी मुकौण है इसलिए B बराबर हम लिख सकते हैं C या B बराबर 65 अंश B बराबर C क्योंकि B और C शीरसा भी मुकौण है इस तरह से हमें कौण XYZ और ABC के मान मिल गए इनके मान इस तरह से हैं A बराबर 115 अंश B बराबर 65 अंश C बराबर 65 अंश X बराबर 70 अंश Y बराबर 110 अंश और Z बराबर 70 अंश यह उत्तर हमें प्राप्त हुआ यह उत्तर हमें प्राप्त हुआ अंश क हम थाफs 46 अंश झाल